सब्सक्राइब नाओ एंड प्रेस तब बेल आइकन नेवर मिस अपडेट सभी सातियों को नमस्का जैहंद आज हम इस वीडियो में बात करेंगे जो कॉम्पेटेटिव एक्जाम में प्रतियोगी परिक्षाओं में जो कुश्चन्स तैयार किये जाते हैं यहां पर हम यहां पर लेकर आये हैं आप सबके सामने यहां पर लेबोरेटरी इवन पैथलोजी से सम्बंदे हमारे एमसी कुश्चन्स रहेंगे तो डेली की एमसी कुश्चन अपडेट किये जाएंगे आपका अपना यूटूब चैनल पैथलोजी पर तरजाएब पर इज यूज टू वास आरबीसी यानि कि आरबीसी वास जब हम करते हैं ब्लड बेंक में या फिर ब्लड टांसिफूजन के समय तो उस समय क्या यूज किया जाता है यहां पर चार आप्शन दिये गए हैं फर्स्ट है हमारा 3.8 ग्राम पर देसिलीटर आप यहां पर देख सकते हैं तो इसका कोई ऑप्शन ही नहीं है यूज ही नहीं है सेकंड है 0.85 परसंट एने सील थर्ड है हमारा 5 परज़न एडीटी ए एंड नेस्ट प्लास्ट ऑप्शन है 0.35 परसंट एने सील तो सबसे पहले हम यहां से रिमूब करेंगे यह फर्स्ट वाला एंड सेकंड करेंगे हम यह इडीटी ए क्योंकि एडीटी ए एक एंटी कंगलेंट है और यहां पर यह निकंप्लीट ऑप्शन दिया गया है अब हम देखते हैं यहां पर दो ऑप्शन बचते हैं हमारे पास तो इसमें से हमारा ऑप्शन जो है यह सही है 0.85 परसंट एने सील ठीक है क्योंकि किसी-किसी बुक में हमें 0.9% NACL दिखाई देगा और किसी की बुक में 0.85% NACL है तो आप confused ना हो ठीक है तो इसका diet option है 0.85% NACL का यूज RBC washing में हिया जाता है अब हम चलते हैं Nex question की ओर 2nd question है हमारा which anti-congulant is not calcium chelator इसमें से कौन्सा anti-congulant calcium से bind नहीं होता है calcium chelator नहीं है तो यहाँ पर 4 option दिए गाएं फर्स्ट हैमारा EDTA यह भी जो anti-congulant है calcium chelator है नेस्ट है हमारा heparin इहां पर इस सभी int기न हमारे कैसियम चे लेटर है के बल एक onlyeun इसको हम नेतुरल एटी कॉइल्स लेटर नहीं ओता है और यह एंथे कॉइलन हमारे बॉड़िमे भी पाया जाता है इबं हमारी बॉडी में हिपेरिन इबं केल्सियम भी प्रजेंट दौनों पस्तित होते हैं तो इस तरह से इसका सही आंसर है हिपेरिन अब हम चलते हैं नेस्ट कुश्चन की और next question है हमारा प्लेटप्लेट्स अर मेडब ऑं इंड यहांई कि प्लेटकलेट्स किस से बने होते हैं तो यहांई चार आप्षन दिये गया है फर्स्ट है हमारा protein and lipid, second है phospholipid and proteins, तीसरा है phospholipid and lipid, चोथा है none, तो यहाँ पर इसका सही answer है, phospholipid and protein, तो इससे हमारा pretlets बनते हैं, ठीक है, हब हम चलते हैं next question की ओर, चोथा question है हमारा, जब हमारे blood में pretlets की कमी हो जाती है, तो उसे हम बोलते हैं, तो थ्रॉम्बोसाइटो पीनिया की condition में, कौन-कौन से चीज़े हमें देखने को मिलती हैं, यहाँ पर चार option दिये गए हैं, फर्स्ट है prolonged bleeding, जब pretlets की कमी होती है, तो bleeding भी होती है, यह प्लास्टिक अनीमिया, मेगालो प्लास्टिक अनीमिया की होता है, and vitamin deficiency भी होती है, नेस्ट option है, above all, तो इसका above all सही है, इन तीनों condition हमें, थ्रॉम्बोसाइटो पीनिया में देखने को मिलती हैं, ठीक हैं, अब हम चलते हैं, नेस्ट हमारा question है, तो यहां पर आप देख सकते हैं, तो इसका सही answer है, centrifugal force, इसको हिंदी में अपके अंदरी बली भी बोलते हैं, आप इसको centrifuge के नाम से भी centrifugal force अब पैचान सकते हैं, ठीक है, आगे हम बढ़ चलते हैं, नेस्ट question की और, नेस्ट question है हमारा, यहां पर चार option है, फर्स्ट 42 से 54%, सेकेंड 13 से 17 ग्राम पर डेसी लीटर, सी हैं 12 से 16 ग्राम पर डेसी लीटर, एंड लास्ट हैं 15 से 50 से 60%, तो यहां पर आप देखेंगे, कि दो, आप हमेशा देखेंगे ना, कि SCT की नॉर्मल जैंज, परसेंटेज में हम देते हैं, तो यहां पर यह दो आप्शन कट हो जाते हैं, यह ग्राम पर डेसी लीटर, अब बचेंगे आप पर दो आप्शन, तो यहां पर यह हमारा फर्स्ट वाला आप्शन सही है, क्योंकि इसका, जो नॉर्मल जैंज है, 42 से 45% होती है, तो यह इसका सही आज़र, वीची, आरबीसी, लेटलेट्स, एंड प्लाजमा, तो इसका सही आंसर है, आरबीसी, ठीक है, आरबीसी, ब्लड में सबसे हैवियस्ट सेल होती है, क्योंकि जब हम देखते हैं, जैसे कि इस सेंटिफूज करते हैं, एंटिकोगलिंट ब्लड को, तो वहाँ पर देखेंगे, जो सेल्स रहती है, रेट सेल्स, हैवियर वेट के कारण, हैवियस्ट के कारण, वो नीचे सेटल डाउन हो जाती है, एंड जो डबलू बीसी रहती है, वो प्लाजमा में रहती है, प्लाजमा में एंड प्लाजमा सुपरनेंट तेरने लगता है तो इस तरह से सही आंसर है और बीसी इस सबसे हैवियस्ट सेल होती है ब्लेड में आगे नेस्ट कुश्चन है हमारा आठ नम्बर का दा प्रोडक्शन और आर बीसी इन दा डा बॉनमेरो इजरेडुलेड बाइ, आर बीसी प्लाजमा प्लाजमा अप्लाजमा है कि और बिसी का का क्या करींद किल्सें से होता है नहीं नहीं यह प्रकासर नहीं यह से अंसर टिक इत्रोपोटिन से अब यहां से भी परचान सकते हैं टर्म से इत्रोमिस आर्बीसी यहनि रेड ठीक है तो आर्बीसी का प्रोड़क्सन इत्रोपोटिन से होता है आगे बढ़ी चलते हैं नेस्ट कुश्चन की ओर हमारे ब्लेड में हीमोगलोबिन प्रजेंट रहता है तो हीमोगलोबिन का मुख पंसन क्या है तो यहां पर चार उप्सन है प्रेवेंट ब्लीडिंग फाइट ऑप इंफ्रेक्शन केरी ऑक्सिजन इंटू सेल्स एंड असिस्ट इन प्रोलॉंग्ड वामेटिंग तो अब दे इंट्रेक्शन का ही हमोगलोबिन से लड़ता है नहीं क्योंकि यहां पर डबलू बीच का काम रहता है इंफेक्शन से रणना वार तो माझा ठर्ड ऑप्सन है कैरी ऑक्सीजन इंटू सेल्स वरलब ऑक्सीजन को करता है कहां से प्याप्रोब्र से लंग से डिश्यू में ल पर यहां पर यहां पर आपने पर समझ सकते हैं यह आपट पर पीचीब का जो सारा है पर वोलिम ऑफ आर्बीसी ठीक है तो यहां पर हम जो packed cell volume देखते हैं red cells नीचे packed हो जाती है तो packed cell volume मतलब RBC से होता है ठीक है इस तरह से थे हमारी 10 questions अगली next video में हम अगली 10 questions important questions लेकर आएंगे अगर आपने अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया तो चैनल को subscribe कर लिजिए Thank you so much all the best